आज मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगी रबड़ी कीर की रेसिपी तो चलियां इसको बनाने स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम एक पॉर्ड में चार कप दूद एट करेंगे साथ ही हम इसमें एक कप सोग किये वे चावल एट करेंगे और इसको पंद्रह से बीस मिंट के लिए हलकी आज़ पे पकने के लिए छोड़ देंगे थोड़ थोड़ देर के बाद हम इसमें चमच चलाते रहेंगे ताके चावल और दूद हमारा नीचे ना लगे अगर आप लोगों ने अभी तक मेरे चैनल को सबस्क्राइब नहीं किया तो प्लीज मेरे चैनल को सबस्क्राइब करें और साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करें ताके मेरे हर आने वाली नए वीडियो की नोटिकेशन आप लों तक टाइम पे पहुंच सके पंद्रह से 20 मिन के बाद दूद्ध हमारा अच्छी तरह काड़ा हो जाए तो इसमें वन टेबले स्पून बादाम वन टेबले स्पून पिस्ता और वन कप पिस्ता और वन कप कंडेंस मिल्क एड़ करके अच्छी तरह इसको मिक्स करेंगे अब हम इसमें थोड़ा सा दूद में मिला हुआ जाफरान एड़ करेंगे यह आप्शनल है आप इसकी जगा इलाची भी एड़ कर सकते हैं अब हम इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे अब इसको अच्छी तरह मिक्स करेंगे इसमें हम वन टी स्पून अरके घुलाब एड़ करेंगे और मज़ीद इसको 15 मिन तक पकाएंगे ताकि यह अच्छी तरह गाड़ा हो जाए तो लीजिए हमारा मज़िदार सा रबड़ी खीर बनके रेड़ी हो चुका है अब इसको हम डिशाउट करेंगे खीर को डिशाउट करने के बाद इसको हम पिस्ता बदाम के साथ गार्निशिंग करके फ्रिच में ठंडा होने के लिए रख देंगे अगर आप लोगो को मेरी रबड़ी खीर की रेसेपी अच्छी लगे तो प्लीस लाइक कमेंट जरूर कीजिए मेरे चैनल को सबस्क्राइब कीजिए अपनी फैमली फ्रेंड्स के साथ जरूर शेयर करें मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अपना बहुत सारा ख्याल रखिए और मुझे मेरे फैमली को अपने दौाओं में जरूर याद रखिए आला हाफिस